नमश्कार दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं हमारे बेस्ट लाइसी प्लान के चैनल पर और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्लान के बारे में जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ छे ही साल पैसे पे करने हैं जी हाँ सिर्फ और सिर्फ छे ही साल जैसा कि आप सबसे पहले दोस्तों इस प्लैन का नाम जान लेते हैं इस प्लैन का दोस्तों नाम है जीवन लक्षे जिसमें आपको हमने 933-21 साल के लिए प्लैन दिया हुआ है और वहीं अगर हम समशोड की बात करें तो इसमें 5,50,000 का समशोड आपको दिया गया है और वहीं अगर हम प्रीमियम की बात करें तो वो अपने अगर मंतली करनी है तो 2545 होगी और वहीं अगर एन्यूल के हम बात करें तो 30,480 रुपे होगी तो आगे बढ़ती हैं और जानते हैं ये प्लैन कैसे वर करता है इस चार्ट के माध्यम से तो सबसे पहले दोस्तों जो हमारा ये हमने एक टेबल बना रखा है इसमें जिसे आपको समझने में असानी रहेगी तो फर्स्ट वले कॉलम में ये दोस्तों जो इयर्स दे गए हैं 2021 से लेके 42 साल तक का ये प्लैन है और अगर हम एज की बात करें तो 30 साल से लेके 51 साल तक जाएगी ये हो सकता है आपकी एज 31 हो 31 हो 32 हो 34 हो ये 41 हो उस अकोर्डिंग ये प्लैन आपको दिया जाएगा अगर हम वहीं रिस्क कवर की बात करें तो इसमें दोस्तों आपकी जो रिस्क कवर रहती है वह 22 लाख से शुरू हो जाती है और 1,13,000 तक जाती है नॉर्मल कवरिज में वहीं अगर हम एक्सिडेंटल की बात करें तो वह 27 लाख से शुरू होके एक लाख 68,000 तक जाती है 86,000 तक जाती है अब इसमें दोस्तों हमें 2 अप्शन मिलते हैं एक आप normal premium दीजिए और उसके बाद जो maturity है वो ले लीजिए लेकिन आज हम इसका एक दूसरा option देखने वाले हैं जिसमें कि आपको सिर्फ और सिर्फ 6 साल ही पैसे pay करने हैं और जो आपकी maturity रहेगी वो भी 10 लाख ही रहेगी तो चलिए सबसे पहले दोस्तों मैं आपको usual दिखा दिता हूँ कि usual में कैसे होता है usual में दोस्तों जो आपका normal रहता है case उसमें आपको अगर आप 21 साल का plan लेते हैं तो उसमें आपको 3 साल का rebate देती है LIC 3 साल आपने पैसे नहीं pay करने होते हैं तो उस case में सिर्फ 18 साल पैसे pay करने होते हैं तो यहां से यहां तक 18 साल के लिए आप पैसे pay करने हैं उसके बाद आपको जो maturity है वो 10 लाख रुपे as a maturity 21 साल दे दी जाती है लेकिन अब इस case में क्या है इस case में आप दोस्तों इस side आएंगे right side में तो आप देखेंगे yellow color में जो amount लिखी हुई है payment through own funds मतलब जो payment है वो आपके हिस्ते में कितनी जा रही है तो first year, second year, third year, fourth year, fifth year और sixth year छे साल आपने पैसे pay की हैं उसके बाद दोस्तों आपने यहां आ जाना है यहां लिखा हुआ है loan taken, loan amount required और interest on previous loan paid हमने कितना लिया था और कितना देना है और हमें कितने की loan की ज़रूरत है अब आप कहेंगे कि loan इसमें क्यों लेना है और हम क्यों loan के interest pay करेंगे तो इसमें दोस्तों आपने कुछ भी pay नहीं करना है, loan भी नहीं पे करना है और loan का interest भी pay नहीं करना है, वो सारा का सारा LIC ही pay करेगी आपकी तो सबसे पहले दोस्तों हम loan requirement देख लेते हैं, हमें loan की कितनी requirement है तो जैसा के आप देख रहे हैं, यहाँ पे जो किस्त है हमारी, वो 29,832 रुपे है तो loan required में आप देखेंगे तो 29,832 रुपे लिखा हुआ है इतना ही हम loan ले लेंगे और जो यह premium है हम pay कर देंगे अब next year क्या होगा? हमें जो हमने पहले loan लिया था 29,000 का उसका यह interest आ गया है 2834 रुपे तो यह हम plus और यह जो हमारी किस्त है, premium है उसको plus करेंगे तो हमारे पास यह amount आ जाती है 32,666 रुपे जो कि हमें चाहिए तो हम दुबारा से loan file करेंगे और हमें यह amount मिल जाएगी इस loan जो यह amount मिलती है हमें, इससे हम दोस्तों यह payment कर देंगे और साथी साथ इस साल की जो premium रहेगी वो भी pay कर देंगे ऐसे ही फिर से यह हमारा premium है और यह हमने जो यहाँ पे loan लिये थे दो यह जो दो loan लिये थे उसके जो interest हो गया है वो 5937 रपे हो गया है तो इनको मिला के जो हमारी को जरूरत है भी पैसे की वो 35,769 रपे हमें जरूरत है तो इतना ही loan फिर से लेंगे हम और ऐसे ही यह pay कर देंगे फिर ऐसे ही इन दोनों को plus करके यह amount चाहिए यह फिर से हम loan फाइल करेंगे और ऐसे करते करते आप last में आएंगे तो जो last किस्त है वो भी हम ऐसे ही pay करेंगे जो हमारा किस्त रहेगा और जो interest रहेगा इतने की हमें जरूरत होगी और इतना ही हम loan फिक करके LIC की तरफ से उसे pay कर देंगे और जो next फिर से अगले साल एक बरी और loan लेंगे जिससे की हम अपना interest pay करेंगे तो ये वाला भी interest हमने यहां pay कर दिया है अब 18 साल 19 साल पूरे हो चुके है दो साल wait करने के बाद आपको जो maturity है वो दोस्तों सेम 10,81,300 रुपे दे दी जाएगी सबसे बढ़िया plan है ये दोस्तों इसमें आपको जो maturity है वो दे दी जाती है अब आप पूछेंगे लेकिन ये loan भी तो भनना है और जो हमने ये loan का interest और जो loan लिया था वो भी तो भनना है वो क्यासे भनेंगे तो उस case में दोस्तों आपने जो हमारी maturity आई थी उसमें से अब यहां पे हमने देखिए loan taken जो यह loan है यहां पे दोस्तों इसका total दिया गया है 6,77,000 हम loan वापिस करेंगे लाइसी का जो हमने इससे लिया था अगर हम इसमें से यह minus कर देते हैं तो हमारे पास 204,34,000 अभी भी बच रही है हमने यह इस पे कोई भी tax free यह हमारे पास बच रहा है इस पे कोई भी extra पैसा पे नहीं करना है तो आप जानते हैं आगे तो सबसे पहले दोस्तों हमने यह 6 payments सिर्फ खुद से दी थी हमारी जेब से जो पैसा गया था वो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ यह 6 payments गई थी उसके बाद 0 था जो अगर हम इसका total करेंगे वो 1,89,000 होगा जो की अगर हम normal में देखेंगे कि normal case में हमने कितना pay करना था पांच लाग 37,000 लेकिन यहां आपने pay किया 1,89,000 अब अगर हम investment की बात करें किनना percent तक हमें rate of interest मिल रहा है अगर हम normal की बात करें तो इसमें हमें 11% sorry 8% तक return मिल जाता है लेकिन जो हमने अभी दूसरा option चोज़ किया उसकी वज़े से हमें जो rate of interest मिल रहा है इसमें 11 point कुछ के percent मिल रहा है आप वैसे भी normal भी देख सकते हैं पर हमें 10 लाक 31 जार मिल रहा है और हम 5 लाक 47 जार दे रहे हैं तो इससे जादा ही होगा 2 गुना के इसाब से मिल रहा है यहां पर आप एक लाख 89 जार दे रहे हैं और चार लाक मिल रहा है तो सबसे पहले जैसा कि हमारा ATC के तहत जो हमारा premium होता है उसमें भी आपको income tax benefit मिलता है तो उस case में देख सकते हैं आप यह हम यहाँ पे पे कर रहे हैं every year 9,014 रुपे अब 6 साल बाद हमने दोस्तों इस पे loan ले लिया था तो loan का जो interest होता है वो भी आप यहाँ देख सकते हैं वो हम पे करें हैं वहीं अगर हम total की बात करें तो यह दोस्तों यहाँ total हो गया है यहाँ देख सकते हैं आप पहले 9,014 देर थे अगले साल से आपकी जो saving हो रही है tax saving वो 9,890 रुपे हो रही है उसके बाद 10,000, 11,000, 12,000 ऐसे करते करते यह बढ़ रहा है अगर हम total इसकी बात करें आपने 21, 19 साल में tax कितना save किया तो दोस्तों आपने 2,6,000 रुपे इसमें सिर्फ tax save किया है सिर्फ tax आगे हम बात करेंगे इसके बारे में भी अब मैं आपको बताता हूँ इसमें normal वाले से और जो हमारा दूसरा option है उसमें क्या difference आजाता है risk cover दोस्तों इसमें दोनों में ही आपको same मिल जाता है 22,00,000 और 22,00,000 यह option 2 है और यह option 1 है usual जो normal plan हैगा हमारा और जो under this scheme जो यह वाली scheme जब मैंने आपको बताई है उसके अंदर अगर maximum की बात करें तो वो भी same है 27,00,000 हमें वहाँ पे मिल रहा था 27,00,000 इस policy में भी मिलेगा total premium paid की बात करें तो पहले वाली normal case में आपने 5,00,000 37,000 पे करने थे लेकिन इस वाले में 1,69,000 इपे करना है ATC के तहट आपको इस वाले plan में 16,000, sorry 1,62,000 का मिलना रहा था 1,62,000 का आपको इसमें tax saving मिल रही थी same इसमें भी आपको tax saving 1,62,000 की ही मिलेगी और यहाँ पे आपको कोई भी loan interest वाला नहीं मिल रहा था लेकिन यहाँ पे आपको loan interest वाला भी मिलेगा जो की loan interest का जो हम pay करते हैं उसमें भी हमें rebate मिलती है तो वो भी यहाँ पे आपको मिलेगी अगर हम इन दोनों का total करें तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था 2,61,000 रुपे हो जाएगा तो अगर हम tax saving की बात करें तो आपने 19 सालों में LIC को दिया था 1,69,000 लेकिन आपने tax कितना save किया 2,61,000 अगर उसमें से minus करेंगे हम तो हमारे पाद 81,000 minus में आएगा आपने तो कुछ पे करा ही नहीं है आपको 4,00,000 रुपे free of cost 100% free email मिली है without any interest मुलब इसमें अगर आप interest की बात करें तो आपको 4,00,000 परसेंट का interest मिल रहा है एक असाब से अगर हम देखा जाए और वहीं अगर हम process wife maturity जो थी वो की बात करें तो वो पहले अगर आप normal करते हैं तो 10,00,000 और अगर हम वैसे देखें तो आपको इस under scheme के अंदर देखें तो आपको 4,00,000 परसेंट रही मिल रहा है वहीं अगर हम compound value of preceding मैं लोग total अगर देखें कि आपको उसक्त मिलेगा तो ये आपको total उसक्त मिल जाएगा जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको normal वाले में 8% तक की जो returns है वो मिल जाती है लेकिन वहीं इस policy के अंदर आपको 11,000, 11% तक अगर हम आप tax deduction नहीं लेते हैं अगर उस case में देखें तो आपको 11% तक की rate of interest मिल जाता है येकिन वहीं अगर आप tax भरते हैं और उसमें deduct करवा लेते हैं ये सारी चीज़े तो आपको 4,000,000 परसेंट तक की आपको मिल जाती है returns आपको जो ये 4,000,000 पर पे हैं ये free of cost ही मिल रहे हैं क्योंकि आपने tax save भी किया और जो premium दिया वो tax saving के उसमें cut गया तो अगर उससे अब देखें तो चार लाकर पे आपको without any cost मिल रहे हैं तो ये plan दोस्तों आपको कैसा लगा हमें comment करके जरूर बताएं और मिलते हैं next video में तब तक के लिए दोस्तों जैहिंद जै भारत